राजस्तान के पुर्व डिप्टिसीम सचिन पाइलेट की बॉल पर पी एच एडी मंत्री महेश जोशी ने जोड़दार शोट लगाया है इस पर पाइलेट ने कहा है कि महेश जोशी हमारी सरकार के मंत्री है उन्हें में कैसे आउट कर सकता हो वैसे भी उन्होंने मुझे बॉलिंग कराने से पहले कहा है था कि ज्यादा तेज बॉल मत फेकना मैं उन्हें कहा कि चिंता मत करिये स्वीट बॉल फेकूंगा राजानी जैपूर में स्वाधीन फांडेशन की ओर से जैपूर क्रिकेट लिग का रविवार को रंगा रंग आगाज हुआ है वही मान सरोवर के के एल सैनी स्टेडियम में लिग के उधगाटन मैच में पाइलेज ने पहली गेंद फेक कर टोनामेंट की शुरुवात की है कैविनेट मंतरी महेश जोसी ने बल्लेबाजी में हाथ आजमाया वहीं पाइलेज ने कहा है कि खेलों से शरीर फिट रहता है इससे इम्यूनिटी भी बढ़ती है इसलिए खेल बहुत जरूरी है उन्होंने कहा है कि करोना की दूसरी लहर के बाद जैपूर में इतनी बड़ी प्रतियोगिता का आयोजन होने जा रहा है और अभी करोना का खत्रा टलान नहीं है ऐसे में हमें इस टूनामेंट में भी पूरे नियमों का पालन करते खेलना होगा तब ही हम खुद को और सब को करोना से बचा पाएंगे जलादे मंतरी महेश जोशी ने कहा है कि राजस्थान में खेलों का बढ़ावा देने के लिए कॉंग्रेस सरकार बहुत से काम कर रही है राजस्थान में खेलों में नाम रोशन करने वाली खिलाडियों को पुरुस्कार स्वरूप नौकरी भी दी जा रही है जैपूर क्रिकेट लिग से भी खिलाडियों को पुरुसाहन मिलेगा आपको हमारी रपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखे बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहे हैं एस पी एन नाइन न्यूस के साथ